Hello friends, welcome to Invest Expert. और आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल्स कि वेडनेसडे के लिए क्या रहने वाला है, कल कहाँ पे आप एंट्री पोजीशन बना सकते हैं ताकि आप बढ़िया प्रॉफिट बुक कर पाएँ। और ये भी देखने वाले हैं कि कल मार्केट क्या गैप अप ओपनिंग हो सकता है या मार्केट में Profit Booking देखने को मिलेगा या गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है। साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि ऑप्शन चैन का डाटा क्या कहता है, कहाँ पे हमें रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट मिलने वाला है, और साथ में ग्लोबल मार्केट का सेंटीमेंट कि ग्लोबल मार्केट क्या कहता है, कल मार्केट में ओपनिंग कहाँ पे हो सकती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल में नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन बटन दबाना तो बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो टाइमली अपडेट होता रहे। तो फ्रेंड्स, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन चैन का डाटा, ऑप्शन चैन क्या कहता है। तो ऑलरेडी यहाँ पे मैंने ऑप्शन चैन ओपन करके रखा हुआ है निफ्टी फिफ्टी का, ये है अट्ठारह हज़ार एक सौ पचास और दो सौ का लेवल जहाँ पे एट दी मनी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखा जाए तो आज मार्केट में गैप अप ओपनिंग हुई थी, उसके बाद अप ट्रेंड की कंडीशन बनी रही और डाउनफॉल हुआ। डे के लो को ब्रेक करने के बाद वापस से यहाँ पे निफ्टी क्लोज हुआ है, जो कि एक तरह से ना डे के हाई के ऊपर है ना डे के लो के ऊपर है, एक मीडियम रेंज में है, जिसकी वजह से देखा जाए तो कॉल और पुट में सबसे ज़्यादा यहाँ पे राइटिंग की गई है। राइटिंग होने की वजह से जिस हिसाब से मार्केट जो है अप ट्रेंड की कंडीशन बना एंड ऑफ the day, तो यहाँ पे पुट में सबसे ज़्यादा राइट किया गया, मतलब पुट को शॉर्ट सेलिंग किया गया। ये भी एक हो सकता है कि यहाँ पे आप लोगों को ट्रैप करने की भी साजिश हो सकती है। तो देखिए, यहाँ पे ऑप्शन चैन में देखा जाए तो ऑप्शन चैन में यहाँ पे 18,200 का लेवल कॉल साइड के लिए यहाँ पे 22,000 एक तरह से कॉल में राइट की गई है। राइट करना मतलब कि कॉल को यहाँ पे सेल किया गया है 18,200 के लेवल में। तो कहीं ना कहीं कल इंटरडे के लिए एक निकल के आ रहा है कि 18,200 का लेवल एक छोटा सा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। वहीं पे इस सीरीज में देखा जाए तो यहाँ पे आप देखेंगे 18,300 के लेवल में कोई खास राइटिंग नहीं है, मे भी हो सकता है यहाँ पे इस लेवल पे ना किया हुआ। और दूसरा यहाँ पे आप देखेंगे 18,400 के लेवल में, तो इस सीरीज में सबसे ज़्यादा 59,000 का है। तो कहीं ना कहीं इस वीक के लिए निफ्टी में 18,400 का लेवल एक मेजर रेजिस्टेंस जोन रहने वाला है और 18,200 का लेवल कल इंट्राडे के लिए एक छोटा सा रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ सकता है अगर निफ्टी 18,200 के बिलो में ट्रेड करता रहा तो। अब दूसरा यहाँ पे पुट साइड में देख लेते हैं। पुट साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पे एक लाख सैंतीस हज़ार का फ्रेश ओपन इंटरेस्ट दिखा रहा है। अगर मैं इस वैल्यू से माइनस कर दूँ टोटल वाई से तो यहाँ पे करीबन बारह हज़ार कुछ का ही ओपन इंटरेस्ट था और आज यहाँ पे एक लाख सैंतीस हज़ार का फ्रेश ओपन इंटरेस्ट जनरेट हुआ है, जो कि 18,100 के लेवल पे। तो कहीं ना कहीं मार्केट में 18,100 का लेवल एक तरह से मेजर सपोर्ट जोन का काम करने वाला है निफ्टी के लिए। तो कहीं ना कहीं मार्केट में ऐसा हो सकता है कि 18,100 का लेवल यहाँ पे ब्रेकडाउन ना हो, ऐसा अभी ओपन इंटरेस्ट जो जनरेट हुआ है उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन चैन पे। अभी दूसरा यहाँ पे देखा जाए तो इस सीरीज में तिरसठ हज़ार जो है अट्ठारह हज़ार के लेवल पे पुट में राइटिंग की गई है। तो कहीं ना कहीं अठारह हज़ार का लेवल भी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन का काम करने वाला है, अगर अठारह हज़ार सौ का लेवल एक तरह से ब्रेकडाउन करता है तब की कंडीशन में। तो फ्रेंड्स ये रहे हमारे support and resistance level Nifty के लिए। वहीं हम लोग चार्ट में भी देखेंगे, चार्ट में क्या हो सकता है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहाँ पे एंट्री पोजीशन बन सकती है। फिलहाल एक बार हम लोग देख लेते हैं ग्लोबल मार्केट का सेंटीमेंट क्या कहता है। तो ग्लोबल मार्केट का यहाँ पे डाटा देखा जाए तो देखिए डो जोन्स जो है एक तरह से थोड़ा सा निगेटिव में ट्रेड हो रहा है, Nasdaq देखा जाए तो थोड़ा सा निगेटिव में ट्रेड हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो हमारा SGX Nifty है वो भी थोड़ा सा निगेटिव में यहाँ पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी एक बार इसका चार्ट देख लेते हैं, चार्ट के अकॉर्डिंग क्या समझ में आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये है DGI मतलब डो जोन्स का चार्ट। तो जैसे कि हमारे इंडियन मार्केट में हुआ था गैप अप ओपनिंग होने के बाद थोड़ा सा ऊपर जाके यहाँ पे Profit Booking, सेम हमारा जो मार्केट का रिएक्शन है यहाँ पे DGI में भी मतलब डो जोन्स में भी देखने को मिल रहा है। तो अब इसका भी इम्पैक्ट आज जो पूरे दिन तक चलेगा वहाँ पे, वही इम्पैक्ट हमारे कल इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा। तो सुबह मॉर्निंग में एक बार चार्ट जरूर चेक करिएगा किस हिसाब से चला है मार्केट। और दूसरा यहाँ पे देखा जाए Nasdaq, Nasdaq में भी आप देखोगे तो सेम वही कंडीशन है। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये थोड़ा सा हमारा जो इंडियन मार्केट है, जो सिंगापुर निफ्टी है, ये भी थोड़ा सा निगेटिव में ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहा है। अब इसके लेवल पे हम लोग एक बार NIFTY BANKNIFTY का चार्ट देख लेते हैं कहाँ पे एंट्री बनने वाला है। तो फ्रेंड्स ये है निफ्टी का चार्ट जो कि फाइव मिनट की कैंडल में है। तो यहाँ पे जिस हिसाब से फ्लैट यहाँ पे चल रहा है डो जोन्स और Nasdaq, तो हम कह सकते हैं कल मार्केट की ओपनिंग थोड़ा सा पॉजिटिव थोड़ा सा निगेटिव, मतलब एक तरह से फ्लैट फ्लैट टाइप में ओपनिंग हो सकता है। बट ऑप्शन चैन डाटा के अकॉर्डिंग अगर निगेटिव भी ओपनिंग होती है तो कहीं ना कहीं मार्केट में वापस से एक रिकवरी देखने को मिलेगी और ये डे हाई को ब्रेक करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पे जैसे ही डे हाई को ब्रेक करेगा अट्ठारह हज़ार एक सौ पचहत्तर के लेवल को निफ्टी, तो वापस से यहाँ पे एंट्री पोजीशन बन सकता है और एक बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। अगर इसी लेवल पे अगर ये सस्टेन नहीं कर पाता है और डाउनफॉल देखने को मिलता है तो यहाँ पे देखिए एक ट्रेंड लाइन, दूसरा ट्रेंड लाइन जो कि ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। अगर ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है और इसी ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन करता है, कल वापस से आपको ट्रेंड लाइन बनाना है और ब्रेक डाउन करता है तो हम एंट्री पोजीशन बना सकते हैं पुट के लिए। और यहाँ पे हमारा जो टारगेट है ऑलमोस्ट जो आज डे का लो था, ये लो हमारा टारगेट होना चाहिए। तो फ्रेंड इस प्रकार से हम निफ्टी में एंट्री बना सकते हैं। अब ऊपर जाएगा तो कहाँ तक के लेवल हमें देखने को मिलेंगे, तो एक बार चार्ट में हम लोग बड़ा करके देख लेते हैं। तो देखिए अब ट्रेंड में अगर देखा जाए यहाँ पे तो यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। वनडे की कैंडल में देख लेते हैं। वनडे में आप देखोगे तो एग्जैक्टली आपको क्या दिखेगा, जो प्रीवियस यहाँ पे हाई था दो और तीन, ये तीनों हाई को ऑलरेडी निफ्टी ब्रेकआउट कर चुका है और ये अठारह हज़ार एक सौ पैंतालीस के आसपास है। तो आज का जो हाई था ये वाला लेवल है, अगर यहाँ से ब्रेकआउट करके निकलता है तो अगले एक से दो दिनों में हमें जो पिछला वाला हाई है ये करीबन अठारह हज़ार तीन सौ बीस तीस के आसपास आएगा, यहाँ तक भी देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स इस हिसाब से आप ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा बेटर है और ऑलरेडी मार्केट यहाँ पे हाई है तो इन्वेस्टमेंट करने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ऑलरेडी यहाँ पे देखा जाए तो 10 से 12 परसेंट निफ्टी मूव हो चुका है। अगर प्रॉफिट भी होगा तो आपको वहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा, तो ये आपका प्रॉफिट बुक करने का टाइम है। देन आप वेट करिए वापस से थोड़ा करेक्शन लेने के लिए। अब दूसरा हम लोग देख लेते हैं बैंक निफ्टी के लेवल्स की, बैंक निफ्टी में कहाँ पे एंट्री बन सकता है। तो आज बैंक निफ्टी एक तरह से देखा जाए तो निगेटिव में ही क्लोज हुआ है, कोई खास मोमेंटम देखने को नहीं मिला, क्योंकि एक्सिस बैंक जिसका सबसे एक तरह से देखा जाए तो एचडीएफसी के बाद ज़्यादा वेटेज है, जिसमें ज़्यादा Profit Booking देखने को मिली। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी में एक तरह से देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हो रहा है, बैंक निफ्टी में एक रेंज में यहाँ पे क्लोज हुआ है। अब ये रेंज जो है इकतालीस हज़ार चार सौ के आसपास है और डाउन साइड में देखा जाए तो इकतालीस हज़ार दो सौ के आसपास है। तो अगर बैंक निफ्टी यहाँ पे बीच में ओपन होने के बाद अगर ये डाउन साइड के मोमेंटम को ब्रेक करता है, ब्रेक डाउन करता है, तो यहाँ पे हम इकतालीस हज़ार दो सौ के बिलो में यहाँ पे एंट्री पोजीशन बना सकते हैं और हमारा टारगेट यहाँ पे करीबन इकतालीस हज़ार के आसपास होना चाहिए। तो इस हिसाब से हम डाउन साइड के लिए मोमेंटम ट्रैक करेंगे और डाउन साइड के लिए यहाँ पे ट्रेड बनाएंगे। अगर यहाँ से ओपनिंग होने के बाद ऊपर ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पे इकतालीस हज़ार चार सौ का लेवल है, जिस लेवल को ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पे हम इकतालीस हज़ार छः सौ पचास तक के आसपास के लिए यहाँ पे मोमेंटम ट्रैक करके ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी में हमारे पास ईजिली दोनों साइड का सेटअप बन रहा है, चाहे वो ब्रेकआउट करे या तो ब्रेकडाउन करे, उसके हिसाब से ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा बेटर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ और समझिएगा, जैसा कि अगर Gap-up Opening हो जाती है, जैसा आज Gap-up Opening हुआ है, तो Gap-up Opening के बाद आप देखोगे तो यहाँ पे जैसे मैं आप लोगों को बोलता हूँ, आप लोगों को क्या बताता हूँ कि पहली जो पंद्रह मिनट की कैंडल है तो आप वेट करना है, तो पाँच मिनट की कैंडल में अगर आप सेटअप बना रहे हैं तो पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल बनेगी। तो जैसा ये बना एक कैंडल, दो कैंडल और तीन कैंडल, यहाँ पे लो और यहाँ पे हाई को मार्क करिए। मार्क करने के बाद अगर हाई को ब्रेकआउट करता है तो एंट्री बनाइए, अगर लो को ब्रेक डाउन करता है तो एंट्री बनाइए। अगर ब्रेक डाउन करता है डाउन साइड तो स्टॉप लॉस उसका हाई होगा, और हाई को ब्रेकआउट करता है तो इसका स्टॉप लॉस डाउन साइड का जो लो रहेगा वो होगा। तो इस हिसाब से ट्रेड करना होता है। अगर Gap-up Opening हो गई तो या गैप डाउन ओपनिंग हो गई तो, अगर यहाँ पे निफ्टी 200 पॉइंट के आसपास गैप अप या 200 पॉइंट के आसपास गैप डाउन होता है तो ट्रेड करने से अवॉइड करिए। बाकी अगर 100, 110, 90, 50 के आसपास गैप अप या गैप डाउन होता है तो यही स्ट्रेटजी सबसे ज़्यादा फॉलो की जाती है। इस बात को ध्यान रख के ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा बेटर है। अगर फ्लैट ओपनिंग होगा तो जो पिछला हाई और लो है वहाँ पे जो हमने मार्क किया है उसके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने पे ही एंट्री बनाएंगे। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching video.